So welcome students to e commerce management course. सबसे पहले हम ये देखते हैं कि what is E business. E business है क्या चीज़। अब आपने E Business को ई कॉमर्स से मिक्स नहीं करना। रीजन बीइंग कि हम दोनों को सेपरेटली डिस्कस करने लगे हैं। अभी मैं आपसे E Business डिस्कस कर रहा हूं, ई कॉमर्स डिस्कस कर रहा हूं। तो E Business से मुराद ये है कि दो कंपनीज हैं या दो एंटिटीज हैं या दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं। E Business से मुराद ये है कि दो कंपनीज पहले आपस में कम्युनिकेशन कर रही थी, अमूमन वाया फोन कॉल या वाया रिटन लेटर या लेजर, यानी वो, वो जो खाते होते हैं वो लिखते हैं and so on. E Business जो है, E Business सिंपली हमें ये कहता है कि जो काम आप पहले फाइलों पे या रजिस्टर्स के ऊपर या, अ, कागज़ के ऊपर कर रहे थे, वो काम अब आहिस्ता आहिस्ता कंप्यूटर पे मूव होना है। यानी जो कंप्यूटर की स्टोरेज है, जो कंप्यूटर है, वही काम ग्रेजुअली मूव करना शुरू करें फ्रॉम हार्ड कॉपी, यानी जो हमारे प्रिंट आउट्स हैं या, अ, लेजर्स हैं, वो कंप्यूटर पे मूव करना है। तो इस चीज़ की, इस चीज़ की मूवमेंट को, इस चीज़ की माइग्रेशन को हम लोग E Business बोलते हैं। That is the core of, यानी ये बेसिक है E Business की। नंबर वन। नंबर टू, ऑब्जेक्टिव क्या, क्यों कर रहे हैं, ये आपके लिए समझना बहुत जरूरी है। ये इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि इस कोर्स का पार्ट है या इस सब्जेक्ट का पार्ट है, ये इसलिए कर रहे हैं कि ये आजकल की रियलिटी है, हकीकत है। मतलब ये है कि बिजनेस में जो एजिलिटी है, यानी एजिलिटी से मुराद ये है कि हमारी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, यानी मैं पैसे कम लगाऊं और मेरा रेवेन्यू ज्यादा आए, ये ऑब्जेक्टिव होता है किसी भी बिजनेस का कि पैसे कम से कम लगे और जो, जो पैसे आने हैं, जो इनकम होनी है, वो ज्यादा से ज्यादा हो। आजकल परफॉर्मेंस ऑफ अ बिजनेस बहुत डिपेंड करती है the way you do business, कि आप कितना अच्छे तरीके से बिजनेस को यूज कर रहे हैं, बिजनेस को आप कर रहे हैं, यानी परफॉर्मेंस कैसे इंप्रूव कर रहे हैं। This is where usage of computer comes in. तो बिजनेस की परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए बेसिकली हम लोग, अ, कंप्यूटर्स का यूज ज्यादा करना शुरू करते हैं। इसमें ज्यादातर चीजें क्या इंक्लूड होती हैं?
आपका जो वेंडर है, यानी जिसके साथ आप बिजनेस कर रहे हो, उसके साथ जो आप कम्युनिकेशन कर रहे हो, वो आप ख़त किताबत से ज़रा हट के आप फॉर एग्जांपल ईमेल यूज़ करना शुरू कर रहे हो, या जो आप चीज़ें किसी से बाय कर रहे हो, जहाँ पे आप वो हैंड रिटन आपकी होती हैं, जो स्लिप्स होती हैं, या जो आपकी हैंड रिटन रसीदें होती हैं, वहाँ से आप ग्रेजुअली मूव करोगे कि आप कंप्यूटर जनरेटेड स्लिप्स को निकालो या कंप्यूटर जनरेटेड आप आप सिग्नेचर्स करो। तो इन सारी चीज़ों की तरफ माइग्रेट करने का नाम बेसिकली E Business है। इसे नाम से पता लग रहा है कि बिजनेस करने के लिए जो जो चीज़ें आप पहले मैनुअली करते हो, ग्रेजुअली आपने वो चीज़ें वाया कंप्यूटर करना शुरू करनी है। इंटरेस्टिंग बात जो है, जो आ, मैंने और आपने समझनी है मिलके, वो ये है कि जो जो पेमेंट है, यानी मैंने कोई चीज़ खरीदी किसी वेंडर से और अब मैंने उसको पैसे देने हैं। अमूमन बिजनेस क्या होता है ट्रेडिशनली, जो अगर मैं कंप्यूटर की बात ना करूं, इलेक्ट्रॉनिक का वर्ड निकाल दूं, अगर मैं सिर्फ बिजनेस की बात करूं तो क्या होता है कि मैंने एक चीज़ खरीदी, मैंने जिससे चीज़ खरीदी है उसको या तो मैंने कैश पेमेंट कर दी या मैंने उसको चेक दे दिया, या अगर थोड़ा सा आगे चलें तो मैंने उसका अकाउंट नंबर लिया और मैंने अपने बैंक में जाके उसके अकाउंट में पैसे डिपॉजिट करा दिए। ये दो तीन तरीके ही होते हैं। E Business में online पेमेंट अमूमन इंक्लूड होती है, यानी कोई भी बिजनेस पेमेंट के बगैर तो कंप्लीट हो ही नहीं सकता ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट जो है, यानी वो पेमेंट जो मैं अपने कंप्यूटर से बैठ के without going into the bank, और मेरे पास ना कोई बंदा आ रहा है पैसे लेने के लिए, ना मैं कहीं जा रहा हूं पैसे देने के लिए, मैं अपने कंप्यूटर पे बैठ के अपने बैंक से किसी दूसरे के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर रहा हूं, यूं समझे आप, तो वो बेसिकली online पेमेंट है। ये E Business की अम्ब्रेला में आता है। ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। सेकेंडली, जो E Business है वो आपने जो समझना है वो ये है कि it's not, you know, ये ओवरनाइट नहीं हुआ, ये ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ कि वन गुड डे, एक अच्छी सुबह किसी ने सोचा हो कि चलें आज E Business हम लॉन्च कर देते हैं। ऐसा नहीं है। मुझे और आपको आजकल जो इंटरनेट की फॉर्म नजर आती है ना, वो डायरेक्टली यानी डे वन से ऐसी नहीं है, डे वन से कुछ और थी।
लोग उसको यूज करना शुरू हुए, फीडबैक आया, टेक्नोलॉजी ने इंप्रूव किया and so on. So evolution को अगर मैं आसान लफ्जों में आपको बताऊं ना, एवोल्यूशन से मुराद ये होती है कि एक चीज मार्केट में नई आई है और लोगों के फीडबैक के हिसाब से या टेक्नोलॉजी के ग्रो अप से वो उसकी शेप्स चेंज हो रही हैं। This rules apply to e business exactly. किसी भी नेचुरल फिनोमेना की तरह E Business पे भी ये सारी एवोल्यूशन अप्लाई होती है। अब अगर मैं आपको समझाने के लिए एक पिक्चर दिखाता हूं एंड I hope कि आपको ये पिक्चर कुछ विजुअली समझ आएगी। अब जरा इस पिक्चर की तरफ देखिएगा, ये एवोल्यूशन है बेसिकली। अब आप ये समझें ये एवोल्यूशन है ह्यूमन की। अब पहले स्टेज में ह्यूमन है, कोई यूनिफॉर्म प्रोसेस नहीं फॉलो हो रहा। इसे मुरादी होती है, इसको जरा समझिएगा आप लोग, इसे मुरादी होती है कि फॉर एग्जांपल दुनिया में लेट सपोज दो बिलियन की आबादी है, मैं सब समझाने के लिए कह रहा हूं, वैसे तो ज्यादा है। दो बिलियन की आबादी में से कुछ लोग हैं, उन्होंने एक नई चीज करना शुरू की, ये स्टेप नंबर वन है। उनका शौक था, उन्होंने डिस्कवर किया या कुछ किया, लेकिन कोई यानी ज्यादा लोग नहीं थे। कुछ लोगों ने एक काम नया स्टार्ट किया, वो बेसिक है, ये आपको पिक्चर में जो बिल्कुल लेफ्ट नजर आ रहा है ना, दैट इज दैट थिंग। उसके बाद स्टेप नंबर टू है कि उसको ज्यादा लोगों ने यूज करना शुरू किया, तो वो थोड़ा सा काम करने का तरीका डिफाइन होना शुरू हो गया और वो होता गया। अब जो स्टेप नंबर थ्री में आपको नजर आ रहा है वो एक थोड़ा सा ग्रोन अप तरीका है। इसको हम बोलते हैं कि ज्यादा लोगों ने यूज करना शुरू किया तो एक natural way of doing the work, यानी लोगों ने उसको लिख के करना शुरू कर दिया कि स्टेप नंबर वन के बाद स्टेप नंबर टू है, स्टेप नंबर टू के बाद स्टेप नंबर थ्री है एंड सो ऑन। उसके बाद इंटरेस्टिंगली लेवल फोर है। इसमें क्या है कि आप जो काम कर रहे थे, आपने उस काम की ये देखना शुरू की कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी को है, अफादियत जिसको बोलते हैं कि हाउ गुड और bad I am doing a thing. यानी अगर मैं आपको E Business के हिसाब से समझाऊं यहां मैप करने के लिए कि मैंने एक लाख रुपए की एक चीज ली, लेकिन जब मैंने वो चीज एक लाख की बेची है वो बिकी साठ हजार की है, तो इसका मतलब मुझे फोर्टी थाउजेंड का लॉस हो गया। दिस इज मेजरमेंट। तो फोर लेवल ये कहते हैं कि आप किसी मेट्रिक के जरिए, मेट्रिक से मुराद ये होती है कि वो चीज जिसके जरिए आप ये फाइंड आउट करें कि एम आई डूइंग गुड और बैड, क्या मैं अच्छा काम कर रहा हूं या बुरा काम कर रहा हूं। तो ये स्टेप नंबर फोर है। लास्ट स्टेप है कि आप हर चीज को कंटिन्यूसली इंप्रूव करना शुरू करते हैं। हमारे केस में आखिरी स्टेप जो है वो ये है कि कंप्यूटर का यूज होना शुरू हो गया, ये जो आपको आखिरी पिक्चर नजर आ रही है। तो कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट से मुराद ये होती है कि दिस जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि पहले कुछ लोगों ने इस्तेमाल करना शुरू किया, जब ज़्यादा लोगों ने इस्तेमाल करना शुरू किया तो ज़्यादा लोगों का फीडबैक आया, साथ साथ टेक्नोलॉजी भी तेज़ हुई, टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट आई और ये कंटिन्यूसली चल रही है। जैसे आजकल हम लोग बात करते हैं कि फाइव जी आ रहा है 2020 के अंदर, तो फाइव जी जब आ रहा है तो हम गीगाबाइट्स की बात कर रहे हैं। अभी तो हम लोग एमबीज की बात करते हैं, तो हम गीगाबाइट्स की बात कर रहे हैं उस वक्त। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि टेक्नोलॉजी के चेंज होने की वजह से आपके पास एवोल्यूशन आती है। अब जो मैं आपको डायग्राम दिखा रहा हूं ये आपको एवोल्यूशन दिखा रही है कंप्यूटिंग की। पहले मैंने एवोल्यूशन दिखाई थी E Business की नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की तरह, यानी ह्यूमंस कैसे एवोल्यूट हुए हैं, ह्यूमन कैसे एवोल्यूशन के प्रोसेस से गुजरे हैं। तो अगर मैं अब सबसे पहले बात करूं 1950 के एरा की, यानी जिसको हम लोग बोलते हैं बैच कंप्यूटिंग। बैच कंप्यूटिंग से मुराद ये होती है 1950 से 1970 के दरम-, अ, के दौरान का एरा है। इससे मुराद ये है बैच कंप्यूटिंग से कि हमने कुछ काम जो पहले हम लोग पेपर पे कर रहे थे, कुछ काम हमने कंप्यूटर पे करना शुरू कर दिए। कुछ काम, कुछ काम से मुराद ये है कि, अ, हमने कुछ स्टोरेज, कुछ फाइलों की, अ, कंप्यूटर पे करना शुरू की। उसके बाद हमारा एरा आता है 1970 से 1980 के दौरान, जिसको हम लोग online कंप्यूटिंग बोलते हैं, 70 से 80, 80 प्लस। इससे मुराद ये है कि हमने online कंप्यूटिंग का एरा बोलते हैं इसे। इससे मुराद कतन ये नहीं है कि हमने online पेमेंट करना शुरू कर दी या online चीज़ें खरीदना शुरू कर दी। इससे मुराद ये है कि हमने फॉर एग्जांपल ईमेल एक्सचेंज करना शुरू कर दी, जो कम्युनिकेशन है वो हमने आहिस्ता आहिस्ता कंप्यूटर के जरिए करना शुरू कर दी। जो इंटरेस्टिंग चीज़ है इसके अंदर वो ये तीसरा एरा है आईटी डार्क एज, जिसको हम लोग बोलते हैं 1980 से 1990 के दौरान का जो एरा है। डार्क एज आप लोग सोच रहे होंगे कि डार्क एज इसको क्यों बोलते हैं। डार्क एज इसको इसलिए बोलते हैं कि जब भी कोई नई चीज़ इंट्रोड्यूस होती है तो उसका नेचुरल फिनोमेना है कि लोग उसको जब अडॉप्ट करते हैं तो परफॉर्मेंस में डिप होता है। मतलब ये है कि जैसे ही आपने कंप्यूटर यूज करना शुरू किए तो जो काम आप मैनुअली फॉर एग्जांपल दो दिन में कर रहे थे, मैं सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं, हो सकता है कि जब कंप्यूटर का यूज करना शुरू किया हो तो शुरू में वो टाइम फ्रेम दो से तीन मिनट हो, अ, दो दिन से तीन दिन हो गया हो, लेकिन, लेकिन कुछ अरसे बाद वो टाइम फ्रेम तीन दिन से हो सकता है आधे दिन पे आ जाए। इसका मतलब ये कि कुछ परफॉर्मेंस डिप होती है, यानी परफॉर्मेंस डाउन होती है बिजनेस की। एकदम से कभी भी कोई चीज इंप्रूवमेंट की तरफ नहीं जाती। और ये समझना बहुत जरूरी है आप लोग के लिए कि आप all of the sudden you can not be hero.
जब कोई नई चीज इंट्रोड्यूस होती है, no matter how good और बैड इट इज, अगर बहुत अच्छी चीज है तो लोगों को समझने के लिए भी टाइम चाहिए होता है, एकदम से इंप्रूवमेंट नहीं आया करती। इस कॉन्टेक्स्ट में इसको डार्क एज बोलते हैं। If you move forward, then there was a era of, जिसको हम लोग बोलते हैं क्लाइंट सर्वर कम्युनिकेशन, 1990 से 1995। ये, ये classical website, you know, website development, uh, gearing toward e business, gearing toward website development, gearing toward dot com bubble, उसको हम बोलते हैं, डॉट कॉम की तरफ बेसिकली हम लोग जा रहे थे। यानी एक आईपी या एक डोमेन नेम से हम वेबसाइट्स को एक्सेस कर रहे हैं। इसको अमूमन हम बोलते हैं क्लाइंट सर्वर, यानी क्लाइंट मैं और आप हो गए, सर्वर वो डोमेन है आपको समझाने के लिए जहां पे हमारी सारी की सारी रिक्वेस्ट जा रही है और हमें एक वेब पेज नजर आ रहा है। उसके बाद ईरा आता है हमारे पास E Business का, 1995 से 2005 का। 1995 से और 2005 का ईरा इसलिए, यानी E Business का ईरा इसको बोलते हैं एक्चुअली, जो हम हमारा एक्चुअली जो कोर्स का टाइटल है। इस जमाने में वेबसाइट डेवलपमेंट और आप समझें online sale purchase, what was at its peak, यानी बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गई थी। पीक से मुराद कतन ये नहीं है कि जितनी सेल परचेज आज हो रही है उतनी पहले हो रही थी, ऐसा मुराद कतन नहीं है। मुराद है कि ये बूम पीरियड था, यानी हम लोग प्रोग्रेस की तरफ चल पड़े थे। तीसरा, उसके बाद अब आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा technical debt and pay off 2005 से लेकर 2010। टेक्निकल डेट से बड़ा आसान सा समझाने के लिए है, ये बहुत टेक्निकल टर्मिनोलॉजी, लेकिन I will try to explain you in a very very simple. देखें, आपके 10 स्टेप्स से बिजनेस को करने के लिए, अब 10 के 10 स्टेप्स एक साथ इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस में कन्वर्ट नहीं होंगे। पहले 2 होंगे, फिर 3 होंगे, फिर 4 होंगे, लोग यूज करना शुरू करेंगे। यानी इसको बोलते हैं कि at a particular point in time, even today in, in, in 2018 even कोई भी बिजनेस 100% कंप्यूटराइज नहीं है। बहुत कम कंपनीज हैं जो ये क्लेम करती हैं। इसके मुराद ये होता है आसान लफ्जों में कि कुछ स्टेप्स आप अपने बिजनेस के अभी भी मैनुअली कर रहे होंगे और कुछ स्टेप्स आप कंप्यूटर पे ले गए होंगे। तो जो काम अभी मैनुअली हो रहा है वो जब कंप्यूटर पे मूव होगा तो इसको हम टेक्निकल डेट बोलते हैं, जो गैप है। यानी रजिस्टर्स पे आपके कुछ रिकॉर्ड लिखे हुए हैं और कुछ आपके पास कंप्यूटर पे हैं। जब तक कंप्यूटर के जब तक रजिस्टर्स के सारे रिकॉर्ड कंप्यूटर पे नहीं आ जाएंगे तो कंप्यूटर पे खाली आप रिलाई नहीं कर सकते, यानी you have to go back to register again to complete your business. तो this is a technical debt कि आपको कुछ चीजें कंप्यूटर पे लेके आनी है टू कंप्लीट अ बिजनेस। जब तक वो नहीं आती you have to rely on your physical thing, यानी कंप्यूटर खाली आपके, यानी सिर्फ कंप्यूटर से आपका काम पूरा नहीं हो रहा। ये आसान लफ्जों में टेक्निकल डेट है। आज की हम बात करें, now it's mobile cloud computing, यानी मोबाइल पे हम काम ज़्यादा करते हैं और क्लाउड कंप्यूटिंग ये हम आगे जाके बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे कि अब आप अपने कंप्यूटर पे भी रिलाई नहीं कर रहे, आप किसी दूसरे के कंप्यूटर पे अपना काम करोगे। ये ये क्लाउड कंप्यूटिंग की बेसिक है। और अगर मैं ये सारी डिस्कशन सम अप करूं, E Business आज क्या है, this picture will elaborate a very good thing. एक मेरी कंपनी है, उस कंपनी में मल्टीपल लोग काम कर रहे हैं, मेरे एम्प्लॉयज़ हैं, मेरे फ्रेंड्स हैं, मेरे कोलीग्स हैं। ये E Business के टूल्स हैं, यानी ईमेल है, फेसबुक है, स्लैक है, स्काइप है, गूगल हैंगआउट है, जितने टूल्स हैं, लोग आपस में कम्युनिकेटेड हैं। अब मैं इन टूल्स के ज़रिए अपनी बिजनेस की कैटलॉग भी मेंटेन कर रहा हूँ, सेल्स भी मेंटेन कर रहा हूँ, ऑक्शन भी कर रहा हूँ, पेमेंट भी कर रहा हूँ, वेबसाइट अगर है उसको भी मैनेज कर रहा हूँ, ईमेल को भी मैनेज कर रहा हूँ, और उसके थ्रू मैं क्लाइंट से कम्युनिकेशन भी कर रहा हूँ। So this is what is we called e business ecosystem, कि एक तरफ मेरे पास सारे के सारे टूल्स हैं, उन टूल्स के जरिए मैं कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहा हूँ, ईमेल चेक कर रहा हूँ, वेबसाइट मेंटेन कर रहा हूँ, कम्युनिकेशन मेंटेन कर रहा हूँ, पेमेंट्स कर रहा हूँ एंड क्लाइंट से कम्युनिकेशन भी कर रहा हूँ। तो ये एक इकोसिस्टम है E Business का, जो अमूमन किसी भी इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस को रिप्रेजेंट करने के लिए के लिए काफ़ी है।